जैसे ही हम अपनी आँखों को खोलते हैं, we see all the beautiful and colourful things around us. आज पढ़ेंगे हम ह्यूमन आईज के बारे में and all the beautiful things around us. Hello everyone, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूँ class 10 science human eye and the colourful world का वन शॉट वीडियो। हमेशा की तरह खत्म करेंगे इस पूरे लेसन को सिर्फ एक वीडियो में और इस एक वीडियो को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform, जहां पर आप पढ़ सकते हो Physics, Chemistry, Mathematics, Biology, SST absolutely for free at LearnoHub.com. So तैयार हैं सभी लोग? Let's get started. पता है human eye एक कैमरे की तरह होता है। <laughs> हाँ, बिल्कुल सही बात है। जिस तरह से कैमरा फोटोज खींचती है उसी तरह से हमारी आंखें भी फोटो खींचते रहती है हर समय हर जगह। कैमरे के अंदर एक लेंस होता है, उसी तरह हमारी आंखों के अंदर भी एक लेंस होता है जो एक स्क्रीन पर, जिसे हम रेटिना कहते हैं, जिसके ऊपर इमेज फॉर्म करता है। बट सवाल ये उठता है कि हमारी आंखों के अंदर लाइट एंटर कैसे करती है, हमारी आंखों के अंदर इमेज फॉर्मेशन होता कैसे है। तो ये सारी बातें जानने के लिए सबसे पहले हमें जानना होगा the different parts of the eye, right. तो सबसे पहले चलो आंखों की सैर करते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर कौन-कौन से पार्ट्स होते हैं। तो important parts are cornea, aqueous humour, iris, pupil, vitreous humour, lens, ciliary muscles and retina. सबसे पहले बात करेंगे कॉर्निया की। कॉर्निया एक थिन मेम्ब्रेन होता है जिसके थ्रू लाइट हमारे आंखों के अंदर एंटर करती है। इसके बाद बारी आती है एक्वस ह्यूमर की। एक्वस मतलब कुछ पानी से रिलेटेड। यस, एक्वस ह्यूमर एक फ्लूइड होता है जो मोस्टली वाटर होता है और इसका मेन काम होता है कि आंखों के अंदर एक करेक्ट प्रेशर बैलेंस को मेंटेन करना। इतना ही नहीं, ये हमारी आंखों को डस्ट पार्टिकल्स, डर्ट, बैक्टीरिया जैसे चीज़ों से भी प्रोटेक्ट करता है जो अदरवाइज हमारी आंखों को हार्म कर सकता है। इसके बाद अगली बारी है प्यूपिल की। प्यूपिल क्या होता है? ध्यान से अपनी आंखें देख सकते हो मिरर में या फिर किसी और की आंखों को देखो बड़े ध्यान से कि आंखों के सेंटर में ना एक ब्लैक कलर का सर्कुलर शेप का स्ट्रक्चर होता है, राइट। जैसे ये बड़ा सा एक राउंड है, उसके बीच में एक छोटा सा ब्लैक कलर का राउंड शेप का स्ट्रक्चर होता है, उसे हम कहते हैं प्यूपिल। प्यूपिल का काम ये होता है कि it controls the amount of light that light that enters into the eye. यानी कि अगर आंखों के अंदर अचानक से खूब सारी लाइट आ जाएगी तो क्या होगा, हमारे आंखों को नुकसान हो सकता है। नुकसान हम बिल्कुल नहीं चाहते, प्यूपिल भी नहीं चाहता है। तो प्यूपिल क्या करता है कि ये कितना लाइट आंखों में एंटर करेगा उसे कंट्रोल करता है।
अगला नंबर है आयरिस का। आयरिस एक मस्कुलर डायफ्राम होता है और इसका काम पता है क्या होता है? ये प्यूपिल के साइज को कंट्रोल करता है, है ना मज़ेदार। तो देखो कौन सा पार्ट होता है आयरिस। अब अगर आप मेरी आंखों में देखो तो आप देखोगे कि ये जो बड़ा सा सर्कल आपको दिख रहा है उसका कलर कैसा है, थोड़ा सा डार्क ब्राउन है, राइट। ये मेरा आयरिस है और इसी के सेंटर में प्यूपिल है। तो आयरिस के जो मसल्स हैं, मैंने जैसे बताया आयरिस मस्कुलर है, तो इसके मसल्स अगर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये प्यूपिल के साइज़ को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर प्यूपिल का साइज़ छोटा हुआ तो थोड़ा लाइट एंटर करेगा, प्यूपिल का साइज़ बड़ा हुआ तो ज़्यादा लाइट एंटर करेगा, करेक्ट। तो बात समझ में आई कि कैसे प्यूपिल लाइट को कंट्रोल करता है और कैसे आयरिस प्यूपिल को कंट्रोल करता है। आयरिस कई कलर्स के होते हैं, जैसे ब्लू, जैसे डार्क ब्राउन, जैसे ब्लैक, ये सारे कलर्स के आयरिस होते हैं। इनफैक्ट आपने ऐसे सुना होगा लोगों को बोलते हुए, राइट, कि उसकी आंखें जो है ब्राउन है, उसकी आंखें ब्लू है। इनफैक्ट ऐश्वर्या राय की आंखें जो हैं थोड़ी ब्लूइश हैं, तो ये ब्लू कलर का क्या है, आयरिस है, राइट। तो basically the colour of the iris decides the colour of your eye. अगला नंबर है आई लेंस का। आई लेंस का काम क्या है? Image formation of course, but eye lens को ये पता होता है कि भाई इमेज तो मुझे रेटिना पे ही बनाना है, राइट। अब ऑब्जेक्ट चाहे यहाँ पे हो या यहाँ पे, आई लेंस को क्या करना है, इमेज रेटिना पे बनाना है, यानी कि आई लेंस आई लेंस किस चीज़ को ऑल्टर करेगा, अपने फोकल लेंथ को। ऑफ कोर्स हमने पढ़ा है ना लेंस फॉर्मूला, जिसमें वी, यू और F, object distance, image distance और फोकल लेंथ, ये तीन चीज़ों का रोल होता है। तो भाई अगर इमेज डिस्टेंस हमेशा फिक्स्ड है तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के हिसाब से फोकल लेंथ को ही तो चेंज करना पड़ेगा, है ना। तो आई लेंस अपने थिकनेस को ऑल्टर करके अपने फोकल लेंथ को फाइनली एडजस्ट करता है ताकि इमेज हमेशा रेटिना पे बने और तभी हम उस इमेज को देख पाते हैं। आई लेंस बनाते हैं रियल एंड इन्वर्टेड इमेज। अब सवाल ये उठता है कि आई लेंस के फोकल लेंथ को एडजस्ट करता कौन है? मतलब मैंने बड़ी आसानी से बोल दिया कि भाई आई लेंस जो है अपनी थिकनेस को एडजस्ट करके फोकल लेंथ एडजस्ट कर लेता है, बट आई लेंस के थिकनेस को कैसे एडजस्ट किया जाता है? यूजिंग सीलियरी मसल्स। तो अगर आप इस अरेंजमेंट को देखोगे तो आई लेंस के दोनों तरफ सीलियरी मसल्स होते हैं। तो जब ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो बीच का जो आई लेंस है वो बल्ज आउट कर जाता है, वो थिक हो जाता है। उसी तरह जब ये मसल्स रिलैक्स कर जाते हैं तो जो लेंस है उसकी थिकनेस कम हो जाती है। तो यानी कि इन मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन और एक्सपेंशन से जो लेंस है उसकी थिकनेस ऑल्टर होती है, विच मीन्स कि उसकी फोकल लेंथ ऑल्टर होती है। इसके बाद अगला पार्ट है विट्रस ह्यूमर। विट्रस ह्यूमर एक जेली लाइक फ्लूइड होता है जो हमारे आई बॉल की स्फेरिकल शेप को रिटेन करता है। इतना ही नहीं, विट्रस ह्यूमर की वजह से ही हमारी आंखें थोड़ी वेट रहती हैं, थोड़ी भीगी हुई सी रहती हैं।
अगला नंबर आता है रेटिना का, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि रेटिना एक लाइट सेंसिटिव स्क्रीन है जहां पर इमेज बनते हैं। रेटिना में पाए जाते हैं दो तरह के cells, rods and cones. Rods बोले तो वो सेल्स जो हमें कम लाइट में चीज़ों को देखने में मदद करती हैं, यानी कि आप बोल सकते हो नाइट विजन। रात के समय इतना अंधेरा होता है बट स्टिल आपने देखा है we manage to see things, right. कभी कभी आपने नोटिस किया है कि लेट्स से आप घर पर हो, हर तरफ लाइट्स ऑन है, अचानक से रोशनी चली गई, अचानक से सारे लाइट्स ऑफ हो गए, तो इनिशियली आपको कुछ नहीं दिखता है, बट थोड़ी देर के बाद आपको थोड़ा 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 दिखने लगता है। ऑब्वियसली आपको बिल्कुल ऐसे अगर एक फ्लावर पॉट रखा है जिसका कलर ब्लू है या फिर अगर आपके सोफ़ा का कलर रेड है, आपको ये कलर्स तो नहीं दिखते हैं बट आपको उत-, उतनी कम रोशनी में या फिर इवन अंधेरे में भी थोड़ी बहुत चीज़ें दिखती है कि भाई, भाई यहाँ पे चेयर है मुझे दिख रहा है, यहाँ सोफ़ा है मुझे दिख रहा है, तो उतनी आपको दिखती है। सो, इस तरह के जो डिम लाइट विजन में मदद करता है कौन? रॉड्स। इसके अलावा जो दूसरे टाइप का सेल होता है दैट इज कोन्स, वो हमें ज़्यादा लाइट के विजन में मदद करता है और कलर्ड विजन में मदद करता है। जब लाइट ज़्यादा होती है तो हमें साफ दिखता है कि भाई रेड कलर का सोफ़ा दिख रहा है, ब्लू कलर का फ्लावर वास दिख रहा है, येलो कलर की ड्रेस दिख रही है, राइट, तब हमें कलर्स भी दिखते हैं। तो वहाँ पर काम आते हैं cones. And then finally comes the optic nerves. अभी तक तो हमने जितने पार्ट्स की बातें की उससे लगभग आपको आइडिया लग गया होगा कि यार आंखों के अंदर ना हर ऑब्जेक्ट का इमेज फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, अच्छी बात है, हो रहा है, लेकिन हम उस इमेज को देख करके इंटरप्रेट तभी कर पाएंगे जब हमारा ब्रेन भी उसके सिंक में हो, राइट। वरना पता चला मुझे दिख रहा है सामने कि एक सोफ़ा है, सोफ़ा का इमेज दिख रहा है, बट जब तक ये इन्फॉर्मेशन मेरे ब्रेन तक नहीं पहुंचेगी कि भाई जो तुम देख रहे हो वो एक सोफ़ा है, तब तक मेरा देखने का कोई पॉइंट ही नहीं है। यानी कि आंखों के साथ ब्रेन का कोई कनेक्शन होना चाहिए और वही कनेक्शन होता है ऑप्टिक नर्व्स। ऑप्टिक नर्व्स हमारे ब्रेन को ये सिग्नल देता है, ये इन्फॉर्मेशन देखता है कि भाई देखो देखो देखो, ध्यान दो, जो चीज़ तुम देख रहे हो वो एक सोफ़ा है, ब्लू कलर का सोफ़ा है, है ना। तो ये होते हैं ऑप्टिक नर्व्स जो हमारे इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को ब्रेन तक ले जाते हैं। तो चलो बच्चों, तैयार हो अब समझने के लिए कि एग्जैक्टली इमेज फॉर्मेशन होता कैसे है? होना तैयार? तो काफ़ी आइडिया तो मैंने ऑलरेडी दे दिया जब हमने जब हम human eye के पार्ट्स पढ़ रहे थे। तो इमेज फॉर्मेशन के दौरान क्या होता है कि जो आई लेंस होता है ये किसी भी ऑब्जेक्ट का इमेज बनाता है ऑन द रेटिना, ठीक है। अब ऑब्जेक्ट पास भी हो सकता है, ऑब्जेक्ट दूर भी हो सकता है, राइट। बेस्ड ऑन दैट जो आई लेंस होता है वो अपने फोकल लेंथ को एडजस्ट करता है। कैसे? सीलियरी मसल्स के हेल्प से, ठीक है। तो सीलियरी मसल्स के कॉन्ट्रैक्शन या रिलैक्सेशन से आई लेंस का फोकल लेंथ एडजस्ट होता है। बेस्ड ऑन दैट ये पक्का होता है कि भाई हर ऑब्जेक्ट का इमेज जो है वो रेटिना पर ही बने। तो चलो फटाफट से देखते हैं कि जब ऑब्जेक्ट पास होता है तो हमारे आई लेंस का फोकल लेंथ किस तरह से एडजस्ट होता है और जब ऑब्जेक्ट दूर होता है तब हमारे आई लेंस का फोकल लेंथ कैसे एडजस्ट होता है। थोड़ी ही देर पहले मैंने आपको थिक और थिन लेंस के बारे में बताया था, याद होगा, राइट? तो अगर लेंस मोटा होता है ना, ऐसे मोटा दिखता है, तो उसका बेसिकली जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो छोटा होता है, इसीलिए उसका फोकल लेंथ भी छोटा होता है। तो जब फोकल लेंथ स्मॉल चाहिए मुझे तो उस समय लेंस को कैसा रहना चाहिए? लेंस को रहना चाहिए थिक। उस समय थिक लेंस होना चाहिए। थिक लेंस कब होता है सोच के देखो, ये लेंस है मेरा, राइट, जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो, दिस इज द लेंस, और यहाँ पे सिलियरी मसल्स होते हैं दोनों तरफ से, ठीक है। तो अब देखो, अगर मान लो कि लेंस ऐसे फूल गया है, इसका मतलब जो इधर उधर के जो दोनों मसल्स हैं ना वो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट हो रखे हैं, तभी तो लेंस एकदम फूल के बाहर आ रखा है। ऐसे सोचो, ऐसे एज्यूम करो तो चीज़ें समझने में आसान होगी। तो यानी कि जब लेंस मेरा थिक होगा तो उस समय पर जो सीलियरी मसल्स हैं वो किस मोड में होंगे? वो कॉन्ट्रैक्ट मोड में होंगे। इतनी बात समझ में आई? अगर समझ में आ गई है तो समझ लो पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, ठीक है। तो हम कैसे याद रखेंगे, ऑब्जेक्ट अगर पास में है तो मतलब फोकस पास में होना चाहिए, फोकल लेंथ स्मॉल होना चाहिए, तो फोकल लेंथ स्मॉल है। फोकल लेंथ स्मॉल चाहिए तो लेंस को थिक होना चाहिए, लेंस थिक चाहिए तो सीलियरी मसल्स उस समय कॉन्ट्रैक्ट करने चाहिए, ठीक है। अब एग्जैक्टली इसका ऑपोजिट होगा जब ऑब्जेक्ट दूर होगा। जब ऑब्जेक्ट दूर है तो क्या होगा? अब देखो ऑब्जेक्ट दूर है तो यानी कि इस केस में जो फोकल लेंथ है that should be large. Focal length को लार्ज होने के लिए लेंस को थिन होना चाहिए। लेंस को थिन होने के लिए मतलब लेंस अगर अंदर पिचका पड़ा है, इसका मतलब जो सीलियरी मसल्स हैं वो ऐसे बाहर फैले हुए हैं, राइट। तो सीलियरी मसल्स ऐसे केस में रिलैक्स होने चाहिए, ठीक है। तो बेसिकली इस तरीके से हम करीब के और दूर के ऑब्जेक्ट्स को क्लियरली देख पाते हैं। तो इसमें किसका किसका रोल होता है? सबका रोल होता है, मतलब ये एक यू नो टीम वर्क है, कोई एक बंदा काम नहीं करता है। स्टार्टिंग फ्रॉम कॉर्निया सब लोग रोल प्ले करते हैं। कॉर्निया पहले लाइट को एंटर करने देता है, उसके बाद एक्वस ह्यूमर के होने से वो लाइट बेंड करती है, उसके बाद प्यूपिल के होने से वो light exact correct amount of light हमारी आंखों में एंटर करती है। प्यूपिल को कौन कंट्रोल करता है? आइरिस। प्यूपिल के बाद ये लेंस पे आ पहुंचता है, उसके बाद लेंस थिक होगा या थिन होगा बेस्ड ऑन कि ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, ये कंट्रोल करता है सिलियरी मसल्स, और फिर फाइनली इमेज बनता है ऑन द रेटिना। अब भाई देखो, सोचने वाली बात ये है कि लेंस की भी अपनी एक लिमिटेशन है, राइट। मैंने बोल तो दिया बड़ी आसानी से कि भाई सीलियरी मसल्स के हेल्प से लेंस अपने थिकनेस को ऑल्टर कर सकता है, तो वो अपनी फोकल लेंथ को ऑल्टर कर सकता है, लेकिन लेंस जो है उसकी भी एक, एक up to a certain extent ही वो थिन हो सकता है, up to a certain extent ही वो थिक हो सकता है, राइट। तो बेसिकली let us से कि मुझे ये किताब पढ़नी है, अगर मैं इसे बिल्कुल आंखों के सामने ऐसे लेके आऊं, क्या मैं पढ़ पा रही हूँ इसमें क्या लिखा है? बिल्कुल नहीं पढ़ पा रही हूँ। आप खुद से ट्राई करके देखो, बिल्कुल आंखों के सामने ले आओ, आप बिल्कुल नहीं पढ़ पा रहे हो। क्यों? क्योंकि हमारा लेंस जो है फोकस करके इमेज को रेटिना पे बना ही नहीं पा रहा है जब ऑब्जेक्ट इतना ज़्यादा करीब है, राइट। आप समझ रहे हो, जब ऑब्जेक्ट इतना ज़्यादा करीब है ना तो लेंस अपने फोकल लेंथ को उस हिसाब से एडजस्ट ही नहीं कर पा रहा है कि इमेज जो है वो रेटिना पे बने। लेकिन जैसे ही इसे मैं थोड़ा दूर ले जाती हूँ तो मुझे सब कुछ एकदम क्लियर दिखाई देने लगता है। ऐसा क्यों? अब मैं एक ऐसे पॉइंट पे आ गई हूँ जब हमारा लेंस फोकल लेंथ को एडजस्ट कर पा रहा है प्रॉपरली और रेटिना पे इमेज बना पा रहा है, ठीक है। तो ये जो नियरेस्ट डिस्टेंस है जहां पर हमारा लेंस ऑब्जेक्ट के रेज को फोकस करके इमेज को रेटिना पे बना पाता है, उसे हम कहते हैं नियर पॉइंट, ठीक है। और नियर पॉइंट की जो स्टैंडर्ड वैल्यू होती है फॉर लाइक नॉर्मल विजन, जिन लोगों की आंखों में और कोई प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल विजन वाले लोगों के लिए नियर पॉइंट की स्टैंडर्ड वैल्यू होती है 25 सेंटीमीटर, यानी कि 25 सेंटीमीटर डिस्टेंस की दूरी पे अगर आप कॉपी को रखो तो आपको सब कुछ साफ-साफ दिखेगा। लेकिन अगर आप उससे ज़्यादा करीब लेके आते हो तो जितना करीब लाते जाओगे उतना आपको चीज़ें ठीक से नहीं दिखेंगी। एज के साथ-साथ बहुत सारी चीज़ें बदलती हैं और एज के साथ-साथ नियर पॉइंट की वैल्यू भी बदलती है। ये जो 25 सेंटीमीटर वाली वैल्यू है, जैसे जैसे एजिंग होती है तो ये वैल्यू बढ़ जाती है, यानी कि आप उतना क्लियरली उस डिस्टेंस पे नहीं देख पाते हो। तो इसका मतलब अगर हम एक नॉर्मल आई की बात करें तो उसका नियर पॉइंट होता है 25 सेंटीमीटर और उसका फार पॉइंट होता है इन्फिनिटी। तो भाई हमें ये समझ में आया कि अगर कोई भी चीज़ हमें ढंग से दिखे, इसके लिए इमेज कहाँ पे बनना चाहिए? रेटिना पर बनना चाहिए। बट ऐसा हमेशा होता नहीं है, यही है दुख की बात, राइट। और वहीं से आता है डिफेक्ट्स ऑफ विजन, राइट। आपने देखा होगा बहुत से लोग आंखों में लेंस लगाते हैं, बहुत से लोग चश्मा पहनते हैं, बहुत से लोगों को पास का नहीं दिखता, बहुत से लोगों को दूर का नहीं दिखता है। तो ये सारी चीज़ें क्यों होती है? क्योंकि विजन में डिफेक्ट्स भी हो जाती हैं। तो अभी फिलहाल हम डिस्कस करेंगे ऐसे चार डिफेक्ट्स ऑफ विजन और देखेंगे कि वो क्यों होते हैं और उनको हम ठीक कैसे कर सकते हैं। तो हम डिस्कस करेंगे अभी myopia, hypermetropia, astigmatism and presbyopia. सबसे पहले डिस्कस करेंगे Myopia. Myopia को कहा जाता है नियर साइटेडनेस, ठीक है। Myopia में होता क्या है, इसमें जो भी बंदा होता है, ही और she is unable to see distant objects clearly, मतलब जो दूर की चीज़ें हैं वो उन्हें क्लियरली नहीं दिखती है, इसीलिए इसको कहा जाता है नियर साइटेडनेस। मतलब जो नियर है वही वही हमारे साइट पे है, मतलब वही हम देख पा रहे हैं, इसीलिए इसका नाम है नियर साइटेडनेस। याद रहेगा, नियर साइटेडनेस मतलब जो नियर है वो हमारे साइट में है, वो हम देख सकते हैं, ठीक है। जो दूर है वो हम क्लियरली नहीं देख सकते हैं, दैट इज Myopia. ऐसा क्यों होता है? क्योंकि सारा चक्कर इमेज फॉर्मेशन का है। मैंने क्या बताया था, अगर साफ-साफ देखना है तो इमेज को कहाँ पे बनना होगा, रेटिना पे बनना होगा, बट नहीं बना होगा, और वैसा ही हुआ है। देखो, image is formed before retina, रेटिना पे बनना था इमेज को, ये हमारी आंखें, ये हमारा आंख है, ये आई का लेंस है। देखो ये जो लेंस दिख रहा है ये आई का लेंस है। अब आइडियली जो है ना इमेज को बनना चाहिए था रेटिना पे, ये रेटिना है, बट इमेज कहाँ बन गया, यहाँ पे, ए, ए, रेटिना से पहले ही इमेज बन गया, इसीलिए हमें क्लियरली नहीं दिखा। ठीक है, क्या हम इसे करेक्ट कर सकते हैं? बिल्कुल करेक्ट कर सकते हैं। कैसे? एक ऐसा लेंस लगा दो जो यहाँ के बदले में ये जो रेज मीट कर रही है ना, रिफ्लेक्टेड रेज, इसको यहाँ पे मीट कराए। ऐसा कैसे कर सकते हैं? अगर हम यहाँ पे इसको एक कॉन्केव लेंस ऐड कर दें। बेसिकली देखो क्या हो रहा था, ये रेज यहाँ पे कन्वर्ज हो जा रही थी, बट हमें चाहिए कि ये यहाँ पे कन्वर्ज हो, मतलब हम इसे लेट से कन्वर्ज कराना चाहते हैं, यानी कि हम इसको थोड़ा सा डाइवर्ज कराना चाहते हैं ताकि थोड़ा सा दूर दूर रहे, ताकि बाद में जाके मीट करे, है ना। तो डाइवर्ज कौन कराता है? कॉन्केव लेंस। इसीलिए देखो हमने इसको करेक्ट कराने के लिए इसके रास्ते में एक कॉन्केव लेंस लगा दिया। कॉन्केव लगा दिया तो कॉन्केव लेंस थोड़ा ज़्यादा इसको डाइवर्ज कर दिया, तो ये लोग थोड़ा लेट से जाके मिले इस पॉइंट पे, तो भाई प्रॉब्लम सॉल्व, इमेज बन गया रेटिना पे, चीज़ें दिखने लगी साफ साफ, है ना। तो इसीलिए जब भी आपने अगर नोटिस किया होगा कि कभी भी किसी को आपके फैमिली में अगर ऐसा हुआ हो जिसको दूर की चीज़ें क्लियरली नहीं दिख रही हैं, तो वो जनरली डॉक्टर के पास जाते हैं और उनको चश्मा लग जाता है। तो व्हाट इज़ दिस चश्मा? तो बेसिकली उन्हें एक ऐसा लेंस लगा दिया जाता है उनकी आंखों के बाहर, देखो आंखों के बाहर एक ऐसा लेंस लगा दिया जाता है जो लेंस रेज को ऐसे डाइवर्ज कर दे ताकि इमेज हमारा रेटिना में जाके बने। अगला नंबर है Hypermetropia. Hypermetropia Myopia का जस्ट उल्टा है, इसे कहा जाता है फार साइटेडनेस। फार साइटेडनेस मतलब जो फार है वो हमारे साइट में है, मतलब दूर की चीज़ें हमें अच्छी दिखती हैं लेकिन सामने की चीज़ें हमें क्लियरली नहीं दिखती है, unable to see closer objects clearly. ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता होगा आप गेस करो। Myopia में जो इमेज है वो रेटिना के पहले बन जाता था, यहाँ पे जो इमेज है वो रेटिना के बाद में जाके बनता है। ये देखो ये रेटिना है, यहाँ पे बनना चाहिए था बट बना कहाँ, उसको भी क्रॉस करके बाद में बना। तो यहाँ पे हम इसको कैसे करेक्ट करेंगे, हम करेक्ट करेंगे इसको पहले ही कन्वर्ज करा के। तो जल्दी से कन्वर्ज कौन कराएगा, कन्वर्जिंग लेंस। कौन सा होता है कन्वर्जिंग लेंस? कॉन्वेक्स लेंस। तो इसीलिए इसको हम करेक्ट करेंगे यूजिंग अ कॉन्वेक्स लेंस, जैसा कि यहाँ पे देख रहे हो। देखो यहाँ पे हमने ये कॉन्वेक्स लेंस डाल दिया तो इसने फटाफट से इसको कन्वर्ज करा दिया और इमेज यहाँ पे बन गया रेटिना में। अगला डिफेक्ट है Astigmatism. Astigmatism में क्या होता है, इसमें ना कॉर्निया के शेप के साथ ही इशू होता है। कॉर्निया नॉर्मली स्फेरिकल शेप का होता है बट इस केस में कॉर्निया एग्जैक्टली स्फेरिकल शेप का नहीं होता है, it is not spherical in shape. इस वजह से जो विजन होता है ना वो थोड़ा ब्लर्ड होता है, मतलब क्लियरली नहीं दिखती है चीज़ें, थोड़ी धुंधली धुंधली सी दिखती हैं। ठीक है, तो देखो क्या होता क्या है एग्जैक्टली।
जैसे मान लो इमेज बनता तो लगभग रेटिना पे ही है, ठीक है, लेकिन देखो कैसा इमेज बनता है। ऑब्जेक्ट अगर ऐसा था ना, देख रहे हो यहाँ पे कैसा ऑब्जेक्ट है, बिल्कुल स्ट्रेट स्ट्रेट लाइंस हैं, बट इसका इमेज देखो कैसा बन गया, ऐसे थोड़ा सा ऐसे नो वेवी वेवी टाइप का। तो इस वजह से क्या हो रहा है, आपको ब्लर्ड विजन आ रही है, आपको क्लियर नहीं दिख रहा है। इसको हम कैसे करेक्ट कर सकते हैं? इसको हम एक सिलिंड्रिकल लेंस के हेल्प से करेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मान लो यहाँ बीच में एक सिलिंड्रिकल लेंस लगा दिया, क्योंकि इसके शेप में इशू था ना, तो इसीलिए हमने एक दूसरे शेप का लेंस लगा दिया जिसको हम प्रॉपर करेक्ट एक्सिस के हिसाब से ओरिएंट करके फिट करेंगे, ताकि जो इमेज यहाँ पे बने वो बिल्कुल करेक्ट इमेज बने। And that's how you can correct the vision. And finally the fourth defect is presbyopia. Presbyopia हम किसको बोलते हैं? थोड़ी देर पहले मैं बात करी थी राइट, कि एक कॉन्सेप्ट होता है least distance of distinct vision. उस डिस्टेंस पे नॉर्मली सभी को एकदम क्लियर दिखता है, लेकिन अगर least distance of distinct vision पे ही ब्लर्ड दिखे तो उस डिफेक्ट को हम कहते हैं Presbyopia, ठीक है। इसका मतलब ब्लर्ड विजन कहाँ पर? At least distance of distinct vision. ये जनरली कब होता है? It appears at an older age. मैंने बताया था ना, ओल्ड एज के साथ साथ वो जो least distance of distinct vision होता है उस डिस्टेंस पे भी हमें क्लियरली नहीं दिखती है। How can we correct it? We can correct it by using a converging lens, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस क्या करेगा, चीज़ों को कन्वर्ज कराएगा, रेज को कन्वर्ज कराएगा, जिससे थोड़ी सी बेटर इमेज फॉर्मेशन होगी। जैसे मान लो यहाँ पे नॉर्मल विजन ऐसा होता है, राइट, जैसे रेज एंटर की और ये रेज रिफ्लेक्टेड रेज यहाँ मीट की, जिसकी वजह से हमें रेटिना में इमेज फॉर्मेशन हुआ, हमें चीज़ें क्लियरली दिखी। बट एजिंग के साथ साथ क्या होता है, देखो ये एग्जैक्टली यहाँ पे मीट नहीं कर रही हैं, राइट, ये देखो यहाँ पे मीट नहीं कर रही है, मीट कहीं और जाके कर रही है। तो इसीलिए ऐसा क्यों होता है? क्योंकि एज के साथ साथ लेंस की जो फ्लेक्सिबिलिटी है ना वो थोड़ी कम हो जाती है, क्योंकि लेंस थिक थिन जो होता है किसकी वजह से होता है, सिलियरी मसल्स की वजह से। अब एजिंग के साथ साथ भाई ये सारी चीज़ें भी थोड़ी वीक तो पड़ी जाती हैं, है ना। तो चूंकि लेंस की फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है तो उस वजह से जहाँ पे एग्जैक्टली चीज़ों को कन्वर्ज कराना है वहाँ पे चीज़ें एग्जैक्टली कन्वर्ज नहीं होती हैं, right. And that is why on ageing we encounter this problem, जिसे हम कहते हैं Presbyopia. तो बच्चा पार्टी, अब हम लोग पढ़ने वाले हैं एक नए ऑप्टिकल एलिमेंट के बारे में। देखो तो कभी देखा है ऐसा कुछ? मैं भी अपने साइंस के लैब में देखा हो। बड़े ध्यान से देखो, what is this? This is actually a prism. Yes, तो Prism एक ट्रांसपेरेंट ऑप्टिकल एलिमेंट है जिसके फ्लैट पॉलिश्ड सरफेसेस होते हैं। देखो कितने सरफेसेस दिख रहे हैं एटलीस्ट इस Prism के। ये एक ट्रायंगुलर सरफेस है, इधर एक और ट्रायंगुलर फेस है, तो दो ट्रायंगल वाले फेस हैं और एक दो तीन, ये तीन रेक्टेंगुलर फेसेस हैं। और ये सारे कैसे हैं? फ्लैट सरफेसेस हैं, पॉलिश्ड सरफेसेस हैं।
ये काम क्या करता है, ये लाइट को रिफ्रैक्ट करता है। हमने क्या सीखा है, लाइट की रिफ्रैक्शन कब होती है, बेंडिंग कब होती है, जब वो एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाता है। अब देखो जैसे ही लाइट इस पे पड़ेगी तो लाइट कहाँ से, एयर से किसमें ट्रैवल कर रही है, ग्लास में ट्रैवल कर रही है। चेंज इन मीडियम है तो रिफ्रैक्शन तो होगा ही। तो प्रिज्म्स का फायदा ये होता है कि they are use to analyse and reflect light, और हमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स और फिनोमिनन का पता चलता है विथ Prism. तो अभी इनफैक्ट हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ बहुत ही interesting phenomenon of light with prisms. अब एक Prism से रिलेटेड कुछ Terminologies को सबसे पहले जान लेंगे। Let us say this is our prism. अब इस Prism में जो लाइट रे इंसिडेंट होता है, जो लाइट रे इस पे फॉल करता है, उसे हम कहते हैं इंसिडेंट रे, राइट। अब जैसे ही ये रे Prism पे फॉल करता है तो ये रे, इस रे के साथ क्या होगा, ये एयर से ग्लास में ट्रैवल कर रहा है, यानी कि it is going from a rarer medium to a denser medium. तो ये क्या होगा, it will bend towards the normal. तो देखो कुछ वैसा ही हो रहा है, ये रे सीधा ना जा करके नॉर्मल की तरफ बेंड हो गई है, राइट। तो ये जो रे अब जा रही है Prism के अंदर से, that is the refracted ray, ठीक है। और यहाँ पे साफ दिख रहा है हमारा एंगल ऑफ इंसिडेंस था आई, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन है आर वन, ठीक है, ओके। अब ये जो रिफ्रैक्टेड रे है ये जैसे ही Prism के ऑपोजिट फेस को टच करता है, फिर से क्या होता है, फिर से there is a change in medium. अब की बार it is travelling from glass to air, यानी कि from denser medium to rarer medium, यानी कि this time it will bend away from the normal. और देखो कुछ वैसा ही यहाँ भी हो रहा है, ये away from the normal bend करके Prism से बाहर निकल जा रहा है। तो इस रे को हम कहते हैं इमर्जेंट रे। क्यों? क्योंकि this is the ray that is emerging out of the prism after refraction, ठीक है। तो ये जो एंगल बनाता है नॉर्मल के साथ इमर्जेंट रे, उसे हम कहते हैं एंगल ऑफ इमरजेंस। और अंदर का जो आर टू है, आर टू इज बेसिकली जो रिफ्रैक्टेड रे ने नॉर्मल के साथ एंगल बनाया, that is R two denoted by R two, ठीक है। ये चार Terminologies तो क्लियर हो गए, सुपर। इसके बाद एक और टर्मिनोलॉजी आती है, that is angle of prism. Angle of prism हम किसे कहते हैं? Prism के दो लैटरल सरफेसेस के बीच का जो एंगल होता है that is the angle of prism, जिसे हम जनरली कैपिटल ए से डिनोट करते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे हो, A is the angle of prism, ठीक है। अब आता है एक super duper important term which is angle of deviation. हम नोटिस करते हैं कि Prism में ये जो इंसिडेंट रे फॉल किया तो क्या हुआ, इसने एक्सपीरियंस किया रिफ्रैक्शन, ठीक है। अगर मान लो ये Prism नहीं होता तो जो इंसिडेंट रे है वो यूँ स्ट्रेट चला जाता, जाता ना भाई, क्योंकि उसे कुछ कोई इसको रोकने वाला था नहीं। लेकिन इस Prism के होने की वजह से ये रे Prism से कैसे बाहर आया, जैसे ये इमर्जेंट रे आ रहा है, देखो ये ऐसे आया, यानी कि अगर ये Prism नहीं होता तो मेरा इंसिडेंट रे जैसे जाता, और अब Prism के होने से जो मेरा रे इमर्ज होके निकल रहा है, इनके बीच में जो एंगल है, that angle is the angle of deviation. मतलब ये एंगल हमें बता रहा है कि Prism के होने से इंसिडेंट रे में कितना डिविएशन आया। इंसिडेंट रे तो मेरा नॉर्मल यूं जाता, बट Prism के होने से जो फाइनल इमर्जेंट रे है वो ऐसे जा रहा है, यानी कि वो इतने एंगल से डिविएट हो गया है, and that angle is angle of deviation. In your higher classes, in class twelfth, जब आप फिर से रे ऑप्टिक्स पढ़ोगे तो आप इन्हीं सारे कॉन्सेप्ट्स को दोबारा पढ़ोगे, बट इन ग्रेटर डिटेल। वहां पर आप मैथमेटिकली भी इन सारे चीज़ों को कैलकुलेट करोगे, बट अभी इस लेवल के लिए if you get your basics right, I think that's good. Prism के थ्रू जब हम पास करते हैं व्हाइट लाइट, हम नोटिस करते हैं एक इंटरेस्टिंग फिनोमिनन। हम देखते हैं कि इधर से इनपुट तो होता है व्हाइट लाइट, बट Prism में से निकल के आते हैं सात different colours, violet, indigo, blue, green, yellow, orange and red, right. और इन सारे कलर्स के इस पूरे जो सीरीज होती है इसे हम कहते हैं स्पेक्ट्रम, और इस फेनोमेनन को हम कहते हैं dispersion of light, that is splitting of white light into seven different colours when passed through a prism is called dispersion of light. But सवाल ये उठता है कि यार दिया था सफेद लाइट, उसमें से इतने कलर्स निकल के आ गए, तो डिस्पर्जन हुआ क्यों? चलो देखते हैं। वेल, तो डिस्पर्जन होता इसलिए है क्योंकि जो वाइट लाइट होता है, बेसिकली वाइट लाइट के अंदर छुपे होते हैं सेवन डिफरेंट कलर्स, ठीक है, बट वो हमें नॉर्मली दिखते नहीं हैं। लेकिन जब इसी वाइट लाइट को हम Prism के थ्रू पास करते हैं तो क्या होता है, इनके अंदर के जो सात डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं उन सब की वेवलेंथ्स अलग अलग होती हैं, राइट। एक वायलेट कलर का वेवलेंथ अलग होता है, रेड कलर का वेवलेंथ अलग होता है, राइट। तो चूंकि सबकी वेवलेंथ अलग अलग होती हैं, इसीलिए जैसे ही ये रिफ्रैक्ट करते हैं, इनकी जो बेंडिंग होती है वो बेंडिंग भी अलग अलग एंगल से होती है, ठीक है। तो let's say violet अगर इतना बेंड किया तो इंडिगो थोड़ा इतना बेंड किया, ब्लू थोड़ा इतना बेंड किया, तो सबकी बेंडिंग चूंकि अलग अलग एंगल से हो रही है, इसीलिए आउटपुट में हमें वो सारे कलर्स अलग अलग दिख रहे हैं as a spectrum. So basically this is the reason why we see dispersion of light. अब यहीं पर एक इंटरेस्टिंग फैक्ट और बताती हूँ कि आइजैक न्यूटन पहले ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने सनलाइट को Prism के थ्रू पास किया और देखा कि वाओ, यहाँ भी मुझे स्पेक्ट्रम मिल रहा है, राइट right? इसका क्या मतलब था? इसका ये मतलब था कहीं ना कहीं कि जो सनलाइट है that is also a white light जिसके अंदर सेवन डिफरेंट कलर्स होते हैं और इन कलर्स को हम तब देख पाते हैं when they are passed through a prism. In fact Newton ने एक और इंटरेस्टिंग एक्सपेरिमेंट किया यहीं पर। उन्होंने क्या किया कि एक Prism को रखा तो उन्होंने देखा सनलाइट पास किया तो सेवन डिफरेंट कलर्स मिले। अब उन्होंने क्या किया, इसी Prism के आगे एक और Prism को रख दिया कुछ इस तरह के सेटअप में।
और उन्होंने क्या नोटिस किया कि पहले तो पहले Prism से तो पूरा स्पेक्ट्रम दिखा, बट जब वो पूरा स्पेक्ट्रम दूसरे Prism से पास हुआ तो वापस से हमें वाइट लाइट मिल गया। तो न्यूटन के इस एक्सपेरिमेंट के बाद ही everybody got to know that sunlight can also be referred to as white light and it consists of seven different beautiful colours. तो बच्चों बाय नाउ हमने रिफ्लेक्शन के बारे में पढ़ा, रिफ्रैक्शन के बारे में पढ़ा और डिस्पर्शन के बारे में भी पढ़ा। तो यहाँ पर तो बनता है कि हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल की बात करें जिसमें ये तीनों फिनोमिनन देखने को मिलते हैं, and that is nothing but the rainbow. Rainbow देखने का शौक हम सभी को बचपन से होता है, राइट? और हम कब Rainbow देखने के लिए दौड़ते हैं? जब बारिश होती है और बारिश के बाद काफ़ी सनी होता है, यानी कि the sun is there on the sky. After rainfall sun के ऑपोजिट वाले स्काई में हमें क्या दिखता है? हमें दिखता है Rainbow. तो ये Rainbow एक ऐसा नेचुरल फिनोमिनन है जो इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन और डिस्पर्जन ये तीनों फिनोमिनन हो रहे होते हैं। अब आप पूछोगे कि मैम डिस्पर्जन होने के लिए तो Prism चाहिए था, बट यहाँ पे Prism कहाँ पे है? हमने एटमॉस्फेयर में कोई Prism फिट कर रखा है क्या? नॉट रियली, बट यहाँ पर एक नेचुरल ऐसी चीज़ होती है जो Prism की तरह काम करती है, and that is the water droplets. Rainfall के बाद जनरली जो वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं उन वाटर ड्रॉपलेट्स के थ्रू ही सनलाइट का होता है डिस्पर्शन, रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन, जिसकी वजह से हम Rainbow देख पाते हैं। इनफैक्ट आप नोटिस करोगे कि uh, सिर्फ रेनी डे में ही नहीं, अगर कभी in case you get a chance to visit a waterfall या फिर फाउंटेन, तो अगर आप सन को अपने पीछे की तरफ रख के अगर वाटरफॉल के थ्रू आप स्काई को देखने की कोशिश करो तो वहाँ पर भी आपको Rainbow दिखता है। I don't know if you have encountered that ever, but ये बारिश के बाद वाला Rainbow तो शायद आपने कभी ना कभी देखा ही होगा। तो चलो let us look into detail कि एग्जैक्टली Rainbow Formation के दौरान होता क्या है। यहाँ पर हम दो टाइप के Rainbow की बात करेंगे, primary rainbow and secondary rainbow. तो देखेंगे सबसे पहले Primary Rainbow Formation, ठीक है। होता क्या है, ये जो एक आप स्फेयर देख रहे हो, right, this is a rain drop. मैंने क्या बोला था, रेन ड्रॉप्स की भी ज़रूरत पड़ती है और सनलाइट की भी ज़रूरत पड़ती है, इसीलिए Rainbow वैसे टाइम पे दिखता है जब एक तरफ सनलाइट हो और दूसरी तरफ बारिश हो रही हो, राइट। तो ये है रेन ड्रॉप। रेन ड्रॉप के अंदर जब फॉल करता है सनलाइट तो देखो क्या होता है, जैसे ही सनलाइट इसमें इंसिडेंट हुआ तो यहाँ पे क्या एक्सपीरियंस करेगा ये, रिफ्रैक्शन। क्यों? क्योंकि चेंज इन मीडियम हो रहा है, ये लाइट एयर से वाटर के अंदर घुस रहा है तो इसका बेंडिंग होगा। तो भाई इसका बेंडिंग हुआ। अब सनलाइट क्या होता है, ऐसे बोलने को वाइट लाइट होता है, बट इसके अंदर सात अलग कलर्स होते हैं और वो सातों अलग कलर्स का जो बेंडिंग होगा वो अलग अलग होगा, क्योंकि उनकी जो वेवलेंथ्स है वो अलग अलग है, तो वो अलग अलग वेलोसिटी से मूव करेंगे किसी भी मीडियम में। तो इसीलिए देखो ये लाइट जो पहले हम एक लाइन से दिखा रहे थे, अब इसको हमने एक वायलेट और एक रेड लाइट से दिखाया है, विच मीन्स कि इस वाइट लाइट का वायलेट वाला पार्ट इतना बेंड किया, रेड वाला पार्ट इतना बेंड किया।
ठीक है, तो इस तरीके से ये लोग रिफ्रैक्शन अंडरगो किए। ऐसे जाने के बाद ये वापस से इस वाले वॉल पे टकराए। ठीक है, तो चलो यहाँ पे लिख देते हैं कहाँ पे क्या हो रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हो रहा है रिफ्रैक्शन, क्योंकि ये एक मीडियम से दूसरे मीडियम में एंटर कर रहा है। जब वो इधर वाले बाउंड्री पे स्ट्राइक कर रहा है तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है इंटरनल रिफ्लेक्शन, क्योंकि देखो यहाँ पे ये वाटर के मीडियम में था, अभी भी वाटर पे ही है, बट जस्ट that एक इंटरफेस को स्ट्राइक करके ये बाउंस बैक कर रहा है, यानी कि रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो रेड वाला अपने हिसाब से रिफ्लेक्ट किया, वायलेट वाला अपने हिसाब से रिफ्लेक्ट किया। ठीक है, फिर से जैसे ही वो लोग इस इंटरफेस पे पहुंचे तो फिर से चेंज इन मीडियम है, तो यहाँ पर फिर से क्या हो रहा है, यहाँ पर हो रहा है रिफ्रैक्शन। ठीक है, अब आप पूछोगे कि यहाँ पे डिस्पर्शन कहाँ पे हो रहा था? बिल्कुल हो रहा था। देखो ना, वाइट लाइट घुसा था और इसके अंदर घुस के ये अपने सेवन कंपोनेंट्स में डिस्ट्रीब्यूट हो गए थे। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिल गया, यहाँ पर हमें देखने को मिल गया डिस्पर्शन। इसीलिए मैंने बोला था ये एक ऐसा फिनोमिनन है जिसमें रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिस्पर्शन तीनों चीजें हो रही होती हैं। ठीक है, राइट। अब देखो क्या हुआ, जब यहाँ पे रिफ्रैक्शन हुआ और ये जब निकले तो देखो घुसा तो था सिर्फ एक वाइट लाइट, जब निकला तो क्या हुआ, वायलेट वाला ऐसे निकल गया और रेड वाला ऐसे निकल गया। अब इनके बीच में indigo, blue, green, yellow, orange भी आ गए। तो यानी कि क्या मिला मुझे, इनपुट गया था वाइट लाइट, आउटपुट में क्या मिल गया, सात कलर का स्पेक्ट्रम जिस जो हमें Rainbow की तरह आसमान में दिखता है। बात समझ में आई कैसे हुआ ये? ग्रेट। तो ये जो है यहाँ पे हमें क्या देखने को मिल गया फाइनली, डिस्पर्शन। क्लियर हो गया सबको, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर। ठीक है, तो चलो अब इसको थोड़ा और समझते हैं। अब हम ये समझते हैं कि हम यहाँ पे इसको Primary Rainbow कह ही क्यों रहे हैं। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, पहले तो हो रहा है refraction of sunlight as it enters the rain drop, समझ लिया हमने। इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है of the light inside the drop, यहाँ पे ही Primary Rainbow कहने का कारण है। इस तरह के Rainbow फॉर्मेशन में ना इस वाटर ड्रॉप के अंदर रिफ्लेक्शन एक ही बार होता है। जैसे यहाँ पे देखो एक ही बार हुआ, राइट, ये ऐसे घुसा और यहाँ पे जाके यूं टकराया, तो सिर्फ एक ही बार रिफ्लेक्शन हुआ, इसीलिए इसको हम Primary Rainbow कहते हैं। जब हम सेकेंडरी Rainbow डिस्कस करेंगे तो आप देखोगे कि वहां पे जो रिफ्लेक्शन है ना वो एक बार नहीं बल्कि दो बार होता है अंदर। ठीक है, और फिर तीसरा स्टेप क्या था, refraction of the reflected light as it comes out of the drop. और इसी दौरान क्या होता है, इसी दौरान डिस्पर्जन भी होता है, जिसमें वो वाइट लाइट अपने सेवन कलर्स में डिस्पर्स कर गए हों। Secondary Rainbow formation बिल्कुल सिमिलर कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे सिर्फ एक ही फर्क है। यहाँ का फर्क सिर्फ इतना है कि अंदर जो रिफ्लेक्शन पहले एक बार हो रहा था, यहाँ पे वो दो बार हो रहा है। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सनलाइट है, सनलाइट एंटर किया ड्रॉप के अंदर, ठीक है, यहाँ पे क्या हुआ, बेंडिंग हुई, ठीक है, चलो बेंडिंग हो गई। बेंडिंग होने के बाद देखो अंदर क्या हुआ, ये यहाँ पे इस वॉल से टकराया टकरा के इसका रिफ्लेक्शन हुआ, फिर यहाँ पे टकराया, यहाँ से टकरा के इसका फिर रिफ्लेक्शन हुआ, और उसके बाद यहाँ पे ये डिस्पर्स होके इसके सातों कंपोनेंट्स दिखने लगे, राइट। तो यानी कि इस पॉइंट पे हुआ रिफ्रैक्शन, इन दोनों पॉइंट्स पे हुआ रिफ्लेक्शन, और जब हमें सातों कलर्स दिख गए तो वहाँ पे क्या हुआ, डिस्पर्शन। तो यहाँ पे internal reflection of the light inside the drop एक बार हुआ, internal reflection inside the drop for the second time, दूसरी बार के लिए अंदर रिफ्लेक्शन होता है। दैट इज वाई इस तरह के Rainbow फॉर्मेशन को हम कहते हैं Secondary Rainbow Formation, ठीक है। बाकी सारा concept wise it still remains the same. तो चलो बच्चों अब एक और ऐसे नेचुरल फिनोमिनन की बात करते हैं जो हमारे लाइट के फिनोमिनन से लिंक्ड है, and that is the twinkling of stars. बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं twinkle twinkle little stars, but क्या वो तारे आसमान में एक्चुअली टिमटिमा रहे हैं? उनके पास कोई बल्ब है, स्विच ऑन स्विच ऑफ कर रहे हैं? Not really. हो क्या रहा है कि ये जो तारा है, किसी भी एक तारा का जो लाइट है वो जब हमारी आँखों तक पहुँच रहा है तो उसके बीच में बहुत सारे एटमॉस्फेयर के लेयर्स को पार करता हुआ वो हमारी आँखों तक आ रहा है, विच मीन्स कि जैसे जैसे वो इतने लेयर्स ऑफ एयर्स को पास कर रहा है तो उसकी बेंडिंग हो रही है due to refraction of light, ठीक है। तो फाइनली बहुत अच्छे से समझना, लेट अस से कि मैं एक पर्टिकुलर तारे की बात कर रही हूँ, अभी एक पर्टिकुलर स्टार की बात कर रही हूँ। अब उस स्टार में से वो स्टार यहाँ पे है और यहाँ से उसकी लाइट आ रही है मेरे आँखों तक। अब वो लाइट क्या हो रही है, वो ऐसे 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 बेंड होते होते लेट्स से मेरी आँखों तक पहुँची। अब लेट्स से मुझे वो रे इस तरह से पहुँचती हुई दिखी, तो मैंने अगर उसको ट्रेस बैक किया तो मुझे दिखा कि तारा यहाँ पे है, राइट। बट एक्चुअली तारा यहाँ पे था, बट मुझे अभी के लिए यहाँ दिखा। अगले ही इंस्टेंट मे बी जो रे मेरी आँखों तक पहुँचा वो मुझे बैक ट्रेस करके दिख रहा है कि तारा यहाँ पे है। तो what happens is every instant मुझे ऐसे दिखता रहता है कि तारा यहाँ पे है, नहीं यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है। सो बेसिकली दैट यहाँ पे यहाँ पे is making me to feel कि वो जो स्टार है वो ट्विंकल कर रहा है, बट एक्चुअली वो स्टार ट्विंकल नहीं कर रहा है, ये सब कुछ धोखा है रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट का। सनराइज के थोड़ी देर पहले सन एक्चुअली कहाँ पे होता है, होराइजन से नीचे होता है, ठीक है, जस्ट सनराइज के थोड़ी देर पहले। हम्म? अब सन में से जो रेज आ रही हैं वो रेज हमारी आँखों तक पहुँचने के लिए, क्योंकि देख तो हम रहे हैं, राइट, तो वो रेज हमारी आँखों तक पहुँचने में उसका रिफ्रैक्शन हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो एटमॉस्फेयर के लेयर्स हैं वहाँ पर वो अलग-अलग मीडियम है, रिफ्रैक्टिव इंडिसेस अलग है, राइट, अलग रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है तो अलग मीडियम से लाइट बेंड होता है, राइट। तो जैसे सन से जो लाइट निकल के आती है वो स्ट्रेट हमारी आँखों में नहीं आती है, वो समवॉट ऐसे बेंड होके आती है, ठीक है। बट हमें क्या दिखता है, जो रे हमारी आँखों में आई, राइट, उसी के लाइन ऑफ साइट में हमें वो सामान दिखता है।
ठीक है, रिफ्रैक्शन में यही होता है हर जगह, हर जगह जहाँ पे भी आपको रिफ्रैक्शन का मैजिक दिखता है ना, वहाँ पे यही होता है। तो अब जो रे मेरी आंख में आई उसी के लाइन ऑफ साइट में अगर मैं चली जाऊँ तो वहाँ पे मुझे दिख जाता है सन, बट एक्चुअली सन कहाँ है? थोड़ा सा नीचे। कॉन्सेप्ट समझ में आया? तो इस वजह से सनराइज के थोड़ी देर पहले ही हमको सूरज दिख जाता है, जबकि सूरज एक्चुअली वहां पे होता नहीं। तो चलो बच्चों, अब बात करते हैं लाइट के एक और फिनोमिनन के बारे में, which is scattering of light. Scattering नाम से ही पता चल रहा है किसी चीज का स्कैटर होना, किसी चीज का फैल जाना। Scattering of light का मतलब होता है कि स्प्रेडिंग ऑफ लाइट किस वजह से? Due to collision with particles of the medium. किसी भी मीडियम में जो पार्टिकल्स हैं उन पार्टिकल्स के साथ कोलिजन होने की वजह से लाइट का स्प्रेड आउट हो जाना, उसे हम कहते हैं Scattering of Light. एक बहुत ब्यूटीफुल एग्जाम्पल है स्कैटरिंग का, the blue colour of the sky. Sky का कलर ब्लू ही क्यों होता है? That is due to scattering of light. उसी तरीके से आपने देखा होगा कि सनराइज के टाइम पे या फिर सनसेट के टाइम पे जो आसमान का कलर होता है वो थोड़ा सा स्लाइटली रेडिश हो जाता है। That is again due to scattering of light. क्या हो रहा है? लाइट जो है स्कैटर हो रही है। क्यों? क्योंकि मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं वो उस लाइट को स्प्रेड आउट कर रहे हैं, उसको स्कैटर कर रहे हैं। एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल स्कैटरिंग का है Tyndall Effect. Tyndall Effect याद है जब हम Colloids:Tyndall के बारे में पढ़ रहे थे, we were studying about colloidal particles, right? तो हमने क्या बताया था कि Colloids:Tyndall जो होते हैं, Colloids:Tyndall के अंदर पार्टिकल का साइज जो है वो कंसिडरेबली थोड़ा ज़्यादा बड़ा होता है। तो ये जो पार्टिकल्स हैं, ये पार्टिकल्स क्या करते हैं, लाइट को स्कैटर करते हैं। इसीलिए किसी भी कोलॉइड के थ्रू अगर हम लेज़र के बीम को पास करते थे तो हमें वो लाइट काफ़ी क्लियरली दिखती थी, राइट। लेकिन वहीं अगर हम सॉल्यूशन के थ्रू इस लाइट को पास करते थे तो वो हमें क्लियरली नहीं दिखती थी। याद है ना ये डेमॉन्स्ट्रेशन? अगर याद नहीं भी है तो चलो कोई बात नहीं, मैं फटाफट से करा देती हूँ रिकैप। हमने ये पढ़ा था Colloids:Tyndall के बारे में या फिर कोलॉइडल सॉल्यूशन के बारे में कि ये एक इस तरह का मिक्सचर होता है जो दिखता तो होमोजीनियस है बट एक्चुअली हेट्रोजीनियस होता है। यानी कि होमोजेनियस दिखने वाला हेट्रोजीनियस मिक्सचर, जैसे कि मिल्क, मिल्क को देख के तो यही लगता है कि वो होमोजीनियस है, राइट, बट एक्चुअली में होमोजीनियस होता नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं, मतलब बेसिकली कोई भी सॉल्यूशन में क्या होता है, एक सॉल्यूट होता है, एक सॉल्वेंट होता है, तो एक पार्टिकल होता है और एक डिस्पर्स्ड मीडियम होता है। तो यहाँ पर ये जो पार्टिकल्स होते हैं जो डिस्पर्स्ड मीडियम में रहते हैं, उन पार्टिकल्स का जो साइज होता है they lie in the range of ten to the power minus nine meter to ten to the power minus seven meters, which means कि सॉल्यूशन के मुकाबले कोलॉइडल सॉल्यूशन का पार्टिकल साइज बड़ा होता है। इन पार्टिकल्स की ये खास बात होती है कि ये लाइट को स्कैटर करते हैं, इसीलिए जब एक कोलॉइड के थ्रू हम लेज़र लाइट को पास कराते हैं तो वो लाइट की बीम हमें साफ दिखती है। क्यों? क्योंकि Colloidal Particles उस लाइट को स्कैटर कर रहे होते हैं, राइट। लेकिन जब उसी लेज़र लाइट को हम एक ट्रू सॉल्यूशन के थ्रू पास करते हैं, जैसे कि एक शुगर सॉल्यूशन के थ्रू या एक सॉल्ट सॉल्यूशन के थ्रू, तो हमें वो जो रे है वो बिल्कुल भी नहीं दिखती है।
करेक्ट। इस एक्सपेरिमेंट को हमने पहले भी किया था जब हम लोग Colloids:Tyndall के बारे में डिटेल में डिस्कस कर रहे थे, राइट। तो यहाँ से क्या पता चला कि ये जो स्कैटरिंग का इफेक्ट है ये किस वजह से आता है, मीडियम के पार्टिकल्स की वजह से, राइट। अभी देखो लेज़र की जो लाइट है वो मुझे उस सॉल्यूशन के अंदर दिख रही है, कोलॉइड के अंदर दिख रही है। क्यों? क्योंकि उसके जो पार्टिकल्स हैं उसे स्कैटर कर रहे हैं। ठीक उसी तरीके से जो हमें रेडिश कलर दिखता है स्काई में या ब्लू कलर का स्काई दिखता है, उस समय भी जो मीडियम है उनके जो पार्टिकल्स हैं वो उस कलर को स्कैटर कर रहे हैं and that is why we are able to see the sky of that colour. Case में हम देख रहे हैं कि हम इसे वाटर के थ्रू पास तो कर रहे हैं बट हमें इस लाइट की जो बीम है वो क्लियरली दिख नहीं रही है। It is very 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 light, right. अब चलो इसी लाइट को हम पास करते हैं सॉल्यूशन के थ्रू। अब देखो वाटर के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर दिख रहा है बीम, है ना। हालांकि बहुत क्लियर तो नहीं दिख रहा है बट थोड़ा सा ज़्यादा क्लियर दिख रहा है, ठीक है, ओके। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो पार्टिकल्स हैं वो लाइट को स्कैटर कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन पार्टिकल्स सॉल्यूशन के केस में बहुत छोटे हैं, ओके। और आगे बढ़ते हैं, चलते हैं कोलॉइड की तरफ और वाह देखो यहाँ पे मैजिक, यहाँ पे लाइन जो है काफ़ी ज़्यादा क्लियर है। क्यों? क्योंकि पार्टिकल का जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है, तो वो पार्टिकल्स लाइट को स्कैटर कर रही है और इसीलिए हमें बीम क्लियरली दिख रही है। तो आई एम श्योर अब आपने गेस कर ही लिया होगा कि सस्पेंशन के केस में क्या होने वाला है। एब्सोल्युटली बिल्कुल क्लियर लाइन है।
तो कुल मिला के Tyndall Effect जो कि scattering of light का ही एक एग्जाम्पल है, ये क्या होता है? ये होता है scattering of light by colloidal particles. अब यहाँ भी खास बात ये होती है कि अगर ये पार्टिकल्स छोटे हैं तो स्मॉलर पार्टिकल्स स्कैटर करेंगे smaller wavelengths, bigger particles scatter करेंगे बिगर वेवलेंथ्स। स्मॉलर वेवलेंथ्स बोले तो ब्लू, मतलब ब्लू वाला जो साइड है, ब्लू वायलेट वाला जो साइड है वो कंपैरेटिवली स्मॉलर वेवलेंथ है, रेड वाला जो साइड है वो कंपैरेटिवली बिगर वेवलेंथ है। तो अगर पार्टिकल का साइज बहुत छोटा है तो वो कौन सा वाला वेवलेंथ का लाइट स्कैटर करेगा? जो स्मॉलर वेवलेंथ वाला है, जैसे कि ब्लू। तो smaller particles blue light scatter करेगा, जो थोड़े कंपैरेटिवली लार्जर पार्टिकल्स हैं वो रेड लाइट को स्कैटर करेगा। तो इसका ये मतलब हुआ कि कौन सा कलर स्कैटर होगा ये किस पे डिपेंड करता है? ये डिपेंड करता है on the size of the scattering particle, मतलब जो पार्टिकल लाइट को स्कैटर करने वाला है उसके साइज के ऊपर। अब मेरे ख्याल से आपने गेस कर ही लिया होगा why is the sky blue in colour. अक्सर ही आपसे पूछा जाता है ये सवाल, है कि नहीं? रीज़न ये है कि हमारे एटमॉस्फेयर के जो पार्टिकल्स हैं उनका साइज बहुत ही छोटा होता है compare to the wavelength of light. अब चूंकि उनका साइज छोटा होता है तो वो कैसे वेवलेंथ वाले लाइट को स्कैटर करेंगे? छोटे वेवलेंथ वाले लाइट को। अब अगर हम अपने स्पेक्ट्रम में, ये जो सात कलर का स्पेक्ट्रम है, इस स्पेक्ट्रम में अगर हम देखें तो छोटी वेवलेंथ की लाइट किस तरफ फॉल करती है? ब्लू वाले साइड, ब्लू वायलेट वाले साइड, राइट। तो इसीलिए ये छोटे साइज के पार्टिकल्स ब्लू लाइट को स्कैटर करते हैं and that is why we see the sky as blue.
तो बच्चा पार्टी इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक और मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर आपने ये पूरा वीडियो देखा है तो आपके कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर, और अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताना कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। और इसी के साथ आज तो मैं चलती हूँ, लेकिन मैं जल्दी ही मिलती हूँ एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, एक और मज़ेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.